जय श्री कृष्ण दोस्तों, आज मैं बात करूंगी शमी वृक्ष की। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि भविष्य में आपको ऐसी जानकारियां मिलती रहें। हिंदू धर्म में ऐसे कई पेड़ पौधों का जिक्र है जिनकी पूजा करने से हमें विशेष फल की प्राप्ति होती है। shami ka ped घर में लगाने से हमेशा घर में सुख शांति बनी रहती है। भगवान शिव हो या shanidev हो या गणेश जी हो, सभी को शमी वृक्ष बहुत प्रिय है। शास्त्रों में शनि के प्रकोप को कम करने के लिए कई उपाय बताए गए हैं, लेकिन उन सभी में प्रमुख है शमी वृक्ष की पूजा। घर में इसका पौधा लगाकर पूजा करने से व्यक्ति के जीवन की सभी बाधाएं बड़ी आसानी से दूर हो जाती हैं। वास्तु शास्त्र की माने तो नियमित रूप से इस पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाने से shanidev के प्रकोप से बड़ी आसानी से बचा जा सकता है। दशहरा के दिन इस वृक्ष की पूजा करने का एक विशेष महत्व है। हिंदू धर्म के लोग विजयदशमी के दिन शमी वृक्ष का पूजन करते आए हैं। महाभारत के युद्ध में पांडवों ने इसी वृक्ष के ऊपर अपने हथियार छुपाए थे और बाद में उन्हें कौरवों से जीत प्राप्त हुई थी। भगवान राम ने लंका पर आक्रमण करने से पहले शमी वृक्ष के सामने ही अपने विजय होने की प्रार्थना की थी। आयुर्वेद में भी शमी की पत्तियों के कई फायदे बताए गए हैं। shami ka paudha लगाकर पूजा करने से आपके कामों में आने वाली रुकावटें दूर हो जाती हैं। इस वृक्ष की लकड़ी को यज्ञ की वेदी के लिए भी पवित्र माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार कवि कालिदास जी को शमी के वृक्ष के नीचे बैठकर तपस्या करने से ही ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। जिन लोगों को shani ki sade sati या ढैया चल रही हो, उन्हें नियमित रूप से शमी के पौधे की देखभाल करनी चाहिए। उसमें रोज पानी डालें, उसके समीप शाम के समय दीपक जलाएं। शनिवार को पौधे में थोड़े से काले तिल और काली उड़द अर्पित करें। इससे shani ki sade sati का दुष्प्रभाव कम होगा। तो दोस्तों, ले आइए इस चमत्कारिक पौधे को अपने घर में और देखिए कैसे आपको आपके जीवन में लाभ मिलेगा। दोस्तों, हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं।